जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंडिया के सबसे अच्छे और बेस्ट बैंक में अपना zero balance account ओपन करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको Equitas Bank में zero balance account ओपन करने की प्रक्रिया को Live process के माध्यम से समझाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको बैंक से जुड़ी हर फैसिलिटीज फ्री में देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि virtual debit card, internet banking, UPI payment, passbook आदि। सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट, ज़ीरो बैलेंस व virtual debit card फ्री में देने के मामले में यह भारत का सबसे टॉप क्लास बैंकों में से एक है। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास पैन कार्ड व आधार कार्ड होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के आज के इस खास वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चैनल को अब लगभग तीन परसेंट तक लोग सब्सक्राइब करते हैं। पहले यह प्रतिशत सिर्फ एक पॉइंट आठ ही था, तो इसका मतलब आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सिंपल सा आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा अकाउंट ज़ीरो बैलेंस के साथ आता है। साथ में यहाँ पर आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। डिजिटल सेविंग अकाउंट है, सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको किसी और बैंक में देखने को नहीं मिलेगा। उसी के साथ यहाँ पर आपको वर्चुअल पेमेंट एड्रेस का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा और वर्चुअल और फिजिकल debit card दोनों यहाँ पर आपको फ्री में देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको नीचे आ जाना है और लेट्स गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सिंपल सा चार स्टेप में इस अकाउंट को ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार अकाउंट आपको कंप्लीट कर लेने हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड पर जो नाम है वो नाम यहाँ पर आपको डाल देना है। मैं आपको बताना चाहता हूँ आपके आधार कार्ड पर अगर अगर सिंगल नाम है, जैसे आपका नाम अरुण कुमार है, तो आपके आधार कार्ड पर अगर कुमार नहीं है तो यहाँ पर आपको एम आर अरुण लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको इनके फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना जरूरी है। अगर नहीं लिखोगे तो यहाँ पर आपका जो है दिक्कत होने वाली है। तो सिंपल सा यहाँ पर आपको एम आर और आगे वाला जो भी आपका नाम है वो लिख देना है। अगर दो नाम नहीं है तो, अगर आपका फर्स्ट नेम लास्ट नाम है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर नाम लिखने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है। ईमेल एड्रेस डालने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। दोनों यहाँ पर डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी गई है तो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको डाल देना है। सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। अगर आपका स्टेट नहीं आता है तो सिंपल सा यहाँ पर आपको अदर सेलेक्ट अदर सेलेक्ट कर देना है। तो फिलहाल उसके बाद सिटी और उसके बाद आपको जो यहाँ पर ब्रांच सेलेक्ट कर देना है।
अगर आपके स्टेट में किसी भी यानी कि सिटी का नाम अगर नहीं आता है, ब्रांच नहीं आता है, तो आपकी नज़दीकी सिटी वाला यहाँ पर आपको इनके ऑप्शन को क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पर आपका ब्रांच में विजिट करना ज़रूरी नहीं है। तो फिलहाल हमारे केस में हमारी सिटी यहाँ पर अवेलेबल है और ब्रांच भी उसके अंदर अवेलेबल है, तो इसको यहाँ पर हम सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको नीचे वाला जो है प्रोसीड है उस नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नाम डालना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, फिर नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप जो है वर्चुअल आईडी यहाँ पर डाल सकते हैं। फिलहाल हमारे केस में वर्चुअल आईडी यानी कि आधार कार्ड और पैन कार्ड नंबर दोनों ही है, तो यहाँ पर सिंपल सा आपको जो है नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स हम जो है दोनों ही डिटेल्स इसके अंदर डाल देते हैं। डिटेल्स डालने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसके कुछ टर्म और कंडीशन यहाँ पर आ जाएंगे। ये बेसिकली आपको तीन भाषाओं में देखने को मिल जाएंगी। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसे पढ़ सकते हैं। ये पूछा गया है कि हम जो भी आधार कार्ड डिटेल्स यहाँ पर यूज कर रहे हैं उसमें आपकी सहमति होना ज़रूरी है। तो सिंपल सा आपको चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाती है, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है। ओटीपी अगर आपके पास नहीं आती है तो नीचे आप देख सकते हैं रीसेंड ओटीपी वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल हमारे केस में ओटीपी हमें आ चुकी है तो ओटीपी हम डाल डाल देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा नाम था कुछ मिसमैच हो रहा था क्योंकि आधार कार्ड में नाम अलग है, तो सिंपल सा यहाँ पर आपको जो है ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आपका भी नाम मतलब सिंगल में आता है और लास्ट नेम उसके अंदर नहीं है तो आपका भी यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब पैन वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पैन कार्ड और आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पर मैच करना मैच आ रहा है, तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड दोनों में नाम अलग अलग है तो फिर यहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है। ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स थी, जैसे कि आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका नाम वगैरह, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस, सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल सा आपको जो है नीचे आ जाना है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डाल देनी है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर आपका जो मदर्स का नाम डालना है कि आपकी माताजी का नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम यहाँ पर अपना ऑटोमेटिक ही आधार कार्ड से डिटेक्ट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी मैरिटल स्टेट डालनी है, अगर आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, यहाँ पर आप विधवा है, जो भी यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। ऑक्यूपेशन में आप स्टूडेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। कहीं इनके वीडियो में कमेंट आता है कि स्टूडेंट का ऑप्शन नहीं है, तो अगर आपका स्टूडेंट का ऑप्शन नहीं आता है तो अदर वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, फार्मर, सैलरीड, अनएम्प्लॉयड, अगर आप बेरोजगार हैं तो ये ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे अपनी एनुअल इनकम डालनी है कि आपके परिवार में कुल कितनी एनुअल इनकम हो जाती है, जैसे कि जीरो से पचास हज़ार, उसके बाद पचास हज़ार से एक लाख जितनी भी होती है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देनी है।
सारा सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप फ्रेंड्स यहाँ पर आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके जो है अपनी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेज दी जाती है, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। फिलहाल अगर आपके ईमेल पर ओटीपी नहीं आती है तो रिसेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो हमारे केस में यहाँ पर ईमेल पर ओटीपी हमें मिल, मिल चुकी है, तो सिंपल सा इस ओटीपी को यहाँ पर डाल देते हैं। ओटीपी डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। नॉमिनी डिटेल्स अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नॉमिनी का नाम डालना है जो कि उसके आधार कार्ड में होना चाहिए। नॉमिनी का नाम डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको सेलेक्ट करनी पड़ती है। तो साइड में जैसे आप आओगे तो इसका डेट ऑफ बर्थ वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। कैलेंडर वाले पर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है डेट ऑफ बर्थ आपका देखने को मिल जाएगा। फिलहाल हमने नॉमिनी ऐड नहीं किया है तो इस कारण ये कैलेंडर वाला ऑप्शन नहीं आता है। उसके बाद नॉमिनी का आपके साथ क्या रिलेशनशिप है वो यहाँ पर आपको डालना ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उससे पहले अगर आपका और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो इस पर जो है चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। अगर नहीं है तो आपको जो यहाँ पर चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपल सा आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिलहाल हम नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपके लास्ट में एक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया जाता है, ये फाइनल वाला ओटीपी है। उस ओटीपी को डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर अकाउंट की पूरी डिटेल्स देखने को मिल चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है अपना अकाउंट नंबर देखने को मिल चुका है। उसके साथ ही यहाँ पर आपको अपनी कस्टमर आईडी भी देखने को मिल गई है और साथ ही साथ यहाँ पर आपको अपने ब्रांच के जो भी आईएफएससी कोड है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल चुके हैं और यहाँ पर आपको virtual debit card भी आपको देखने को मिल चुका है। तो आप देख सकते हैं आपको virtual debit card हाथों हाथ ही मिल गया है। अब आपको बताया गया है कि इस virtual debit card को या फिजिकल debit card को एक्टिव करना चाहते हैं, मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग यूज करना चाहते हैं तो आपको इसका एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आप कहोगे तो मैं उस एप्लीकेशन का भी वीडियो अलग से बना दूंगा। फिलहाल आपको Equitas Bank का एक एप्लीकेशन आता है, उसको ओके करना, डाउनलोड करना है, उसके अंदर आपको अकाउंट बना लेना। अकाउंट बनाना सिंपल है और अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी Video KYC करवाना जरूरी है। अगर आप Video KYC नहीं करवाते हो तो आपका अकाउंट है जो वो रेस्ट्रिक्टेड किया जा सकता है। फुल KYC के क्या बेनिफिट्स है वो यहाँ पर आपको बताए गए हैं। यहाँ पर अगर आप फुल KYC करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का यानी कि रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जाता है। आप जो अनलिमिटेड जो है इस अकाउंट को एक्सेस कर पाओगे। Get a full KYC saving account without visiting branch, आपको जो ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं है इसका फुल KYC करवाने के लिए। और यहाँ पर आप जो है अपने KYC को यानी कि शेड्यूल कर सकते हैं या डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, कैसे भी करके आपको जो है फुल KYC करवा लेना ज़रूरी है। इंस्ट्रक्शन आपको दिया गया है कि अगर आप KYC करते हैं उस समय आपको पैन कार्ड और ई पैन कार्ड रेडी रखना है, साथ में आपका स्मार्टफोन होना चाहिए जिसके अंदर कैमरा होना ज़रूरी है और आपका जो फोर जी कनेक्शन होना ज़रूरी है और साथ में यहाँ पर आपको सफ़ेद पन्ना और ब्लैक पेन आपको इस पास होना चाहिए और यहाँ पर आपके पास ऐसा रूम होना चाहिए जहाँ पर यानी कि कोई डिस्टर्ब डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए।
और उसके बाद सिंपल से आपको जो Video KYC कंप्लीट कर लेना है और नीचे आपको जो है डाउनलोड एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करके इसका जो है ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल हम केस में एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड नहीं करेंगे, हम जो यहाँ पर जो है Video KYC के लिए प्रोसीड करेंगे ताकि आपको बता सके कि कौन कौन सा प्रोसीड आपको करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं get ready for video KYC, हम जो है Video KYC के लिए रेडी हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इनका जो रिप्रेजेंटेटिव होता है वो हमारे एन की Video KYC को कंप्लीट करता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है क्योंकि बहुत सारा Video KYC के लिए एप्लीकेशन इनकी आ जाता है रिक्वेस्ट, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। जैसे आप वेट करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका कुछ पूछा जाएगा, उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आप Video KYC किस भाषा में करना चाहते हैं। तो हम हिंदी को सेलेक्ट करेंगे। प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो अपनी लोकेशन को एंटर करना है, लोकेशन को अलाउ कर देना है। अगर आप लोकेशन अलाउ नहीं करोगे तो आगे वाला ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप चेकबुक मंगवाना चाहते हैं तो यस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अगर आप फिजिकल debit card आपको चाहिए तो उसका यानी कि एक सौ अठारह रुपये इंक्लूडिंग जीएसटी पर एनम का हिसाब से आपको देना पड़ेगा। तो फिलहाल हम केस में है जो फिजिकल debit card नहीं चाहते हैं, virtual debit card ही हमारे लिए ठीक है। प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ वापस आपको इंस्ट्रक्शन इसमें दे रखे हैं, तो ये इंस्ट्रक्शन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं, तो आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर सिंपल सा आपको जो है प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Video KYC आपको सुबह आठ बजे से लगाकर नौ बजे तक यानी कि रात को नौ बजे तक करनी है। उसके बीच में आप Video KYC कभी भी कर सकते हैं। प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तीन एक्सेस यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको लोकेशन की, फिर कैमरे की और फिर आपको जो है माइक की इनकी परमिशन आपको देनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर अलग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अलग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। फिर आपको कैमरा के लिए जो माइक्रोफोन के लिए आपको जो यहाँ पर परमिशन देना पड़ेगा। लोकेशन के लिए हम ऑलरेडी एक्सेस दे चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो अपना पैन ओरिजिनल पैन कार्ड ये सारे आपको जो है इनकी रेडी रखने हैं, तो आपको जो है I am ready पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप I am ready पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। हम जो है पूरी Video KYC कंप्लीट नहीं करेंगे क्योंकि इस जिस अकाउंट को मैं ओपन कर रहा हूँ वो यहाँ पर जो है अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर सिंपल सा आपको जो है स्टार्ट वीडियो कॉल पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट वीडियो कॉल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सिंपल सा आप जो आपका वीडियो कॉल शुरू हो जाएगा। आपको फुल KYC कंप्लीट करवा लेनी है, सिर्फ यहाँ पर आपको पाँच मिनट ही लगने वाले हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम जान लेते हैं कि यहाँ पर आपको कौन कौन से चार्ज देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये सेल्फ सेविंग अकाउंट है और इसके अंदर सबसे पहले आपको नॉन मेंटेनेंस चार्ज के बारे में बताया गया है कि जो कि आपको कुछ भी नहीं देना है। यहाँ पर आपको पूरा ये zero balance account है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप फुल KYC करवाते हैं तो भी यहाँ पर आपको कुछ नहीं देना है और अगर आप नहीं करवाते तो भी यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं देना है। उसके बाद हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपको वीज़ा virtual debit card यहाँ पर आपको चाहिए तो वो यहाँ पर आपका फ्री में देखने को मिल जाएगा, उसके लिए कोई भी इनके एनुअल चार्ज नहीं है।
उसके साथ यहाँ अगर आपको रुपये का वीज़ा क्लासिकल debit card आपको चाहिए तो उसके लिए यहाँ पर आपको जो है सौ रुपये का भुगतान करना पड़ता है। हर साल के लिए आपको जो है रिन्यूअल फीस यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी। वीज़ा गोल्ड का वहीं debit card आपको फिजिकल में चाहिए तो उसका भी यहाँ पर आपको सौ रुपये चार्ज करना पड़ता है। और वीज़ा प्लेटिनम का चाहिए तो वो भी यहाँ पर आपका जो है एक सौ पचास रुपये आपको जो है पर साल यानी कि बैंक को देना पड़ता है। उसके साथ वीज़ा सिग्नेचर आपका debit card आपको चाहिए फिजिकल में तो उसके लिए यहाँ पर आपका फीस ज़्यादा रखी गई है क्योंकि इसके जो है इस कार्ड के कुछ अलग ही बेनिफिट्स हैं। तो सिंपल सा आपको जो है नीचे आ जाना है और भी इसके अंदर एसएमएस अलर्ट आपकी जो है सर्विस है इसके अंदर आपको फ्री में देखने को मिल जाती है। इसमें यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई भी चार्ज यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके साथ हम बात करते हैं कि अगर आपको इसके अंदर पासबुक, अगर डुप्लीकेट पासबुक आपको चाहिए, पहली बार पासबुक आपको फ्री में मिल जाएगी। अगर आपको डुप्लीकेट पासबुक चाहिए तो उसके लिए आपको जो है पचास रुपये का अतिरिक्त शुल्क यहाँ पर आपको देना पड़ता है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट क्लोजर चार्ज और अकाउंट इनएक्टिव चार्ज दोनों के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दी गई है। अकाउंट इनएक्टिव मतलब आप कोई भी ट्रांजैक्शन वगैरह नहीं करते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है, तो उसका भी यहाँ पर आपका किसी प्रकार का कोई चार्ज यहाँ पर आपको लगने वाला नहीं है। उसके बाद नीचे आएंगे तो कुछ और भी इसके अंदर जो है चार्ज दे रखे हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसका पीडीएफ का लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपको नीचे सर्विस और चार्जेस के बारे में आपको अलग से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपल सा ये आपको जो है पढ़ लेना है। पढ़ लेने के बाद आप जो है इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस, इस अकाउंट को कैसे ओपन करना है आप अच्छे से जान गए होंगे, क्योंकि मैंने आपको पूरा अकाउंट ओपन करने का process बता दिया है। Video कॉल हमने नहीं किया है क्योंकि Video कॉल अभी तक अगर मैं कर देता तो वो Video कॉल रिजेक्ट हो जाता है। तो फिलहाल हमारे Video कॉल के लिए जो जिसका अकाउंट मैं ओपन कर रहा हूँ वो अवेलेबल नहीं है। वो अवेलेबल जब भी होगा मैं Video KYC पूरा कंप्लीट कर लूँगा। अगर आप चाहते हैं Video KYC का Video तो सिंपल सा आपको जो है कमेंट कर लेना है। अगर आपके और भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो सिंपल सा आप जो है कमेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये Video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस Video को लाइक जरूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद।